हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? हमें उम्मीद है कि आप लोग सभी अच्छे होंगे। आज से हम लोग दोस्तों रुक्मिणी बीपीएससी का वॉल्यूम टू है जो इसमें 120 प्रश्न दिया गया है और ये जो है Test Series with Five Option वाला दिया गया है। इसमें कुल आपको 20 Practice Set दिए जाएंगे। प्रत्येक Practice Set आपको पर डे उपलब्ध कराया जाएगा। तो आपने अभी तक जो Five Option वाला अभी तक सेट नहीं लगाए हैं तो चलिए आज से सेट लगाना शुरू कर दीजिए। दोस्तों इसमें जो है आपका प्रश्न जो है 120 प्रश्न दिए गए हैं। इसमें आपको 1 से लेकर के जो है 40 तक जो है मैथ और रीजनिंग का प्रश्न दिया गया है और 41 से जो है 120 तक जो है इसमें आपको जीके जीएस का प्रश्न दिया गया है। तो चलिए दोस्तों आज के हम सेशन को शुरू करते हैं। हमें उम्मीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आएगा। आप वीडियो के अंत में आप अपना स्कोर बताना ना भूलिएगा कि आपका स्कोर इसमें कितना रहा। चलिए दोस्तों आज के हम सेशन को शुरू करते हैं। गांधी जी के गिरफ्तार होने के बाद धरसना सॉल्ट वर्क्स पर हमला करने के लिए की गई यात्रा का नेतृत्व किसने किया था? तो इस यात्रा का नेतृत्व जो है अब्बास तैयब जी के द्वारा किया गया था। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। गांधी जी के गिरफ्तार होने के बाद धरसना सॉल्ट वर्क्स पर हमला करने हेतु की गई यात्रा का नेतृत्व अब्बास तैयब जी ने किए थे। गांधी जी द्वारा सविनय अवज्ञा आंदोलन का शुरुआत जो छः अप्रैल उन्नीस सौ तीस को नमक सत्याग्रह से प्रारंभ किया गया था। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। अगर धरसना सत्याग्रह का नेतृत्व करेगा कहेगा तो सरोजिनी नायडू ने किया था, लेकिन यहाँ पे पूछा गया कि गांधी की सत्याग्रह होने के बाद धरसना साल्ट वर्क्स पर हमला करने हेतु की गई यात्रा का नेतृत्व पूछा गया। यात्रा का नेतृत्व अब्बास तैयब जी ने किया था। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। सिपाही विद्रोह के दौरान गवर्नर जनरल कौन थे? तो सिपाही विद्रोह के दौरान जो था अठारह सौ सत्तावन में जो था यह गवर्नर जनरल कौन था? तो आपका इसका राइट आंसर होगा option number A Lord Canning. Lord Canning उस समय गवर्नर जनरल था। ऑप्शन नंबर जो है ए इसका राइट आंसर जाएगा। गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी के किस साम्राज्य को चेरी नाम दिया गया था? तो चेरी जो नाम दिया गया था यह था आपका अवध। अवध साम्राज्य को जो है लॉर्ड डलहौजी ने चेरी नाम दिया था। ऑप्शन नंबर जो है ये इसका राइट आंसर जाएगा। लॉर्ड डलहौजी का शासनकाल के बारे में देखा जाए फ्रेंड्स तो यह जो है अठारह सौ अड़तालीस से छप्पन तक रहा था। अगला प्रश्न हमारा दिया गया है कि निम्नलिखित में से किसने जो रेड शर्ट्स यानी कि लाल कुर्ती इसी को नाम है आंदोलन का आयोजन किया था? तो आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B Khan Abdul Ghaffar Khan. Khan Abdul Ghaffar Khan ने जो है लाल कुर्ती आंदोलन का आयोजन किया था। यह जो खुदाई खिदमतगार संगठन की स्थापना जो इन्होंने उन्नीस सौ उनतीस में किए थे खान अब्दुल गफ्फार खान ने, तो ये याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं कि किस आंदोलन को भारत का पहला सविनय अवज्ञा आंदोलन कहा गया जाता है? तो भारत का सविनय अवज्ञा आंदोलन किस आंदोलन में किया गया था? सविनय अवज्ञा पूछा गया, सविनय अवज्ञा। तो आपका इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ सत्रह में जब गांधी जी ने चंपारण सत्याग्रह किए थे उस समय सविनय अवज्ञा आंदोलन सबसे पहले किए थे। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ सत्रह में।
स्वेज नहर नामक कृत्रिम जल मार्ग इनमें से किन सागरों को जोड़ता है? तो स्वेज नहर जो है यह लाल सागर और भूमध्य सागर को जोड़ता है। ऑप्शन नंबर जो है ये इसका राइट आंसर होगा। भूमध्य सागर और लाल सागर को जो है यह जोड़ता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। स्वेज नहर का राष्ट्रीयकरण जो है मिस्र के राष्ट्रपति अब्दुल नासिर के द्वारा जो है उन्नीस सौ छप्पन में किया गया था। कब? उन्नीस सौ छप्पन में। और इस नहर का निर्माण कार्य कब शुरू हुआ था? तो यह अठारह सौ जो है उनसठ में शुरू हुआ था और अठारह सौ उनहत्तर के बीच हो गया था और इसकी योजना के बीच शुरू हुआ था। तो अठारह सौ उनसठ में बनाना शुरू हुआ था और उन्नीस सौ अठारह सौ उनहत्तर में बनकर तैयार हो गया था। और जो है इसका स्वेज नहर का राष्ट्रीयकरण कब किया गया था? तो उन्नीस सौ छप्पन में किया गया था, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं कि हडसन नदी निम्न से किस शहर से होकर बहती है? तो हडसन नदी जो है यह न्यूयॉर्क शहर से होकर बहती है। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर होगा, न्यूयॉर्क शहर से। लंदन जो है टेम्स नदी के किनारे है, पेरिस जो है सीन नदी के किनारे है और जो है लिवरपूल मर्सी नदी के किनारे, सिडनी डार्लिंग और बेलग्रेड डेन्यू नदी के किनारे है। तो ये याद रखिएगा दोस्तों फैक्ट्स। निम्नलिखित में से कौन सा जल डमरू मध्य आर्कटिक महासागर को प्रशांत महासागर से जोड़ता है? तो आर्कटिक महासागर को प्रशांत महासागर से जो है यह आपका कौन सा जल डमरू जोड़ता है? तो यह आपका राइट आंसर होगा बेरिंग जल डमरू मध्य। ऑप्शन नंबर इसका राइट आंसर बेरिंग जल डमरू मध्य। इडुक्की जल विद्युत परियोजना इनमें से किस नई नदी पर बनाई गई है? तो इडुक्की जल विद्युत परियोजना जो इनमें से किस नदी पर बनाई गई है? तो आपका इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी पेरियार नदी पर। यह जो केरल में जो है पेरियार नदी पर जो है इडुक्की जल विद्युत परियोजना बनाई गई है। पेरियार नदी केरल राज्य की सबसे लंबी और बड़ी नदी भी है, ये याद रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर जो है सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हीराकुंड बांध किस नदी पर बना है? तो सभी लोग जानते हैं कि हीराकुंड बांध यह उड़ीसा में है, किस नदी पर? तो महानदी पर। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर महानदी पर जो है उड़ीसा में बांध है। इसका निर्माण देखा जाए तो 1948 से जो है तिरपन में किया गया था, उन्नीस सौ अड़तालीस से उन्नीस सौ तिरपन के बीच किया गया था। और हीराकुंड बांध की लंबाई देखा जाए तो अड़तालीस सौ मीटर है। कितना? लगभग अड़तालीस सौ मीटर जो है इस हीराकुंड बांध की लंबाई है, यानी कि लगभग पाँच किलोमीटर। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, कुछ सैफ चैंपियन 2023 का खिताब कुवैत को हराकर किस देश ने जीता? तो सैफ चैंपियन 2023 का खिताब कुवैत को हराकर किस देश ने जीता? तो यह जीतने वाले हैं आपका इसका राइट आंसर होगा भारत। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर भारत ने जीता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि चंद्रयान थ्री को किस तिथि को लॉन्च किया गया था? दोस्तों हाल ही में चंद्रयान थ्री को लॉन्च किया गया जुलाई के महीने में ही, तो यह कब? तो चौदह जुलाई 2023 को। चौदह जुलाई 2023 को जो है यह चंद्रयान थ्री को जो है लॉन्च किया गया था। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर जाएगा। छात्रों में उद्यमशीलता का विश्वास और कौशल विकास करने के लिए तेजस्वी कार्यक्रम कहाँ प्रारंभ किया गया था? तो छात्रों में उद्यमशीलता का विश्वास और कौशल विकास करने के लिए तेजस्वी कार्यक्रम कहाँ प्रारंभ किया गया था? तो यह किया गया था आपका मध्य प्रदेश में। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश। जल शक्ति मंत्रालय द्वारा जारी जल निकायों की पहली गणना के अनुसार सर्वाधिक जलाशय वाला राज्य कौन सा है? तो यहाँ पे पूछा गया कि सर्वाधिक जलाशय वाला राज्य, तो यह आपका हो जाएगा पश्चिम बंगाल।
जल शक्ति मंत्रालय द्वारा जारी जल निकायों की पहली गणना के अनुसार जो है सर्वाधिक जलाशय वाला राज्य पश्चिम बंगाल है। और जल निकायों की संख्या में मामले में शीर्ष पाँच राज्य क्रमशः हैं पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और असम। ये याद रखिए फैक्ट्स है। हाल ही में अजरबैजान के बाकू में आयोजित आईएसएसएफ विश्व कप 2023 में भारत पदक तालिका में कौन सा स्थान रहा? तो इसमें जो भारत जो है इसमें दूसरा स्थान रहा था। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर पदक तालिका में। नेक्स्ट प्रश्न है कि सॉन्ग महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया था? तो सॉन्ग महोत्सव का आयोजन जो है यह हरियाणा में किया गया। ऑप्शन नंबर इसका राइट आंसर जगह। हॉर्नबिल कहेगा तो नागालैंड में महोत्सव किया गया था। नुआखाई जो है उड़ीसा का है महोत्सव है। और उत्तरायण या रंग रण महोत्सव जो है गुजरात में किया गया था। और पुष्कर मेला राजस्थान में और बैसाखी या गुरु पर्व या पंजाब का महोत्सव है। तो याद रखिएगा फिर से। किस राज्य या राज्यों में राज्य खेल पुरस्कार एवं सम्मान योजना प्रारंभ करने की घोषणा किया गया है? तो किस राज्य या राज्य में राज्य खेल पुरस्कार एवं सम्मान योजना प्रारंभ करने की घोषणा किया गया है? तो यह किया गया आपका राइट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर सी बिहार में। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर जगह। हाल ही में विश्व महासागर दिवस दिवस 2023 कब मनाया गया? तो 2023 में जो है महासागर दिवस मनाया गया कब? तो 8 जून को। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। 9 जून को जो विश्व प्रत्या प्रत्यायन दिवस मनाया जाता है और 10 जून को विश्व नेत्रदान दिवस मनाया जाता है। तो ये फैक्ट्स याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा दिया गया है कि किस, किसने 12 अगस्त उन्नीस, सॉरी, किसने 12 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ को अंग्रेजों को बंगाल, बिहार, उड़ीसा की दीवानी देने का फरमान दिया था? तो सत्रह सौ पैंसठ में इलाहाबाद की संधि हुआ था। तो उस समय बंगाल, बिहार, उड़ीसा की दीवानी किसको दिया गया था? तो आपका इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, शाह आलम द्वितीय को। शाह आलम द्वितीय को जो है यह दीवानी बंगाल, बिहार, उड़ीसा को प्रदान किया गया था। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। सिखों को दूसरे गुरु कौन थे? तो सिखों को प्रथम गुरु थे कौन? तो गुरु नानक देव। और दूसरे गुरु कौन थे? तो गुरु अंगद हो जाएँगे। तो ऑप्शन नंबर जो है ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगर अंतिम गुरु पूछा जाए तो गुरु हरगोविंद सिंह हो जाएँगे, जो दसवें गुरु थे। तो सिखों में कुल दस गुरु हैं, जो अंतिम गुरु गुरु गोविंद सिंह हुए हैं, जिनका जन्म कहाँ हुआ था गुरु गोविंद सिंह का? तो पटना में हुआ था। तो ये दोस्तों फैक्ट्स याद रखिएगा। उन्नीसवीं शताब्दी में हिंदू धर्म के पुनर्जागरण का श्रेय किसे जाता है? तो उन्नीसवीं शताब्दी में हिंदू धर्म का पुनर्जागरण, तो पुनर्जागरण का पिता सभी लोग जानते हैं कि ये राजा राम मोहन राय को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर, राजा राम मोहन राय को। भगत सिंह और उसके साथियों ने किसका बदला लेने के लिए ब्रिटिश अधिकारी जॉन सैंडर्स की हत्या किया था? तो सैंडर्स की हत्या किस लिए किया गया था? तो लाला लाजपत राय की मौत का बदला लेने के लिए। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। लाला लाजपत राय की मौत का बदला लेने के लिए, जिसको जो है लाला लाजपत राय को जो है लाठी प्रहार से जो है मौत हो गया था, तो उसी को बदला लेने के लिए जो है भगत सिंह के साथियों ने जो है सैंडर्स की हत्या किया था। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न दिया गया कि सिकंदर के गुरु कौन थे? तो यहाँ पे पूछा गया दोस्तों कि सिकंदर के गुरु कौन थे? तो सभी लोग जानते हैं कि सिकंदर के गुरु का नाम अरस्तु था। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर जाएगा। सिकंदर के गुरु का नाम अरस्तु था। सिकंदर जो है मकदूनिया का शासक था और इसका मृत्यु कब हुआ था? तो तीन सौ छब्बीस बीसी पूर्व में हुआ था। तीन सौ छब्बीस बीसी पूर्व में जो है यानी कि सिकंदर का मृत्यु हो गया था बेबीलोन में, ये याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं कि झेलम का युद्ध किसके ने जीता था? तो झेलम का युद्ध जो है यह सिकंदर और जो है पोरस के बीच हुआ था। तो इसमें युद्ध में किसने जीता था? तो यह आपका राइट आंसर होगा सिकंदर ने। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बिहार के मानचित्र में स्थान वन कौन सा मृदा पाए जाते हैं? तो यहाँ पे जो दर्शाया गया है कि यहाँ पे कौन सा मृदा पाया जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे जो है टाल मिट्टी पाया जाता है। क्या सी मिट्टी? तो टाल मिट्टी। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बिहार के मानचित्र के स्थान एक पर दिखाया गया है तो यहाँ पे टाल मिट्टी पाए जाते हैं। ताल मृदा जो होता है सबसे उपजाऊ मृदा है। यह आठ से दस किलोमीटर गंगा के दक्षिण में अवस्थित है। यह रबी फसल के लिए सर्वाधिक उपयुक्त होता है। किस लिए? तो रबी फसल के लिए। तो याद रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कब हुआ था? तो डब्ल्यू टी ओ की स्थापना जो है यह उन्नीस सौ पंचानवे में किया गया था। एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को जो है डब्ल्यू टी ओ की स्थापना किया गया था, वर्ल्ड विश्व व्यापार संगठन की स्थापना। और इसका मुख्यालय कहाँ है फ्रेंड्स? तो इसका मुख्यालय जिनेवा है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, तो ऑप्शन नंबर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो बी हो जाएगा। कांडला पत्तन पोर्ट कहाँ अवस्थित है? तो कांडला सभी लोग जानते हैं कि यह गुजरात के पास है। तो गुजरात में कहाँ पे? तो आपका इसका आपका इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर जो है ए इसका राइट आंसर, कच्छ की खाड़ी में। कांडला जो है कच्छ की खाड़ी में ये स्थित है। ऑप्शन नंबर जो है ए इसका राइट आंसर होगा। क से कांडला, क से कच्छ की खाड़ी याद रखिएगा। खंभात की खाड़ी भी जो है गुजरात के पास ही है, ये याद रखिएगा। तो खंभात की खाड़ी के पास नहीं बल्कि कांडला जो है यह कच्छ की खाड़ी के पास है। गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा क्षेत्र का वन निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता है? तो गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा जो क्षेत्र है यह सुंदरवन के नाम से जानते हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन बायोस्फीयर रिजर्व या सुरक्षित जीवमंडल नहीं है? तो यहाँ पे जो है कौन सा बायोस्फीयर रिजर्व या सुरक्षित जीवमंडल क्षेत्र नहीं है? तो आपका इसका राइट आंसर है Kaziranga national park. Kaziranga national park जो है ये असम में है, जो सुरक्षित जैवमंडल नहीं है। मन्नार की खाड़ी जो है बायोस्फीयर रिजर्व या सुरक्षित जीवमंडल है और नीलगिरी पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट को मिलाने वाली पहाड़ी है, यह भी जो है आपका जो सुरक्षित क्षेत्र है। तो ऑप्शन नंबर जो है सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और मन्नार की खाड़ी जो है यह श्रीलंका, यह तमिलनाडु के पास है, ये याद रखिएगा। लूनी किसकी सहायक नदी है? तो दोस्तों लूनी जो है यह जो है राजस्थान की नदी है, जो किसकी सहायक नदी है? तो आपको बता दूं कि लूनी एक ऐसी नदी है जो राजस्थान में विलीन हो जाती है स्थल में, क्योंकि वहाँ के पानी जो होता है जाते जाते लूनी नदी जो है क्या होती है कि स्थल में ही समाहित हो जाती है, यानी कि सूख जाती है। तो इसीलिए जो है यह किसी की सहायक नदी नहीं है। तो ऑप्शन नंबर पाँच इसका राइट आंसर हो जाएगा।
लूनी नदी जो है अरावली पर्वत के निकट नाग पहाड़ी से उत्पन्न होकर जो है दक्षिण पश्चिम क्षेत्र में प्रवाहित होते हैं और कच्छ के रण में जाकर क्या होती है कि विलीन हो जाती है, यानी कि लुप्त हो जाती है। तो ये इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर पाँच। इसमें सबसे अधिक वर्षा कहाँ होती है? तो यहाँ पे दिया गया है कि चेरापूंजी, मासीराम, मंगलूर। तो दोस्तों चेरापूंजी या मासीराम यहाँ पे दोनों में वर्षा होती है, तो यहाँ पे जो है वर्तमान में अगर है तो मासीराम में सबसे अधिक वर्षा होती है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। मासीराम भी मेघालय में ही है और चेरापूंजी भी मेघालय में ही है। तो यहाँ पे जो सबसे अधिक वर्षा देखा जाए तो मासीराम में होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और न्यूनतम वर्षा देखा जाए तो कहाँ होता है? तो यह लेह में होता है। लेह जो है यहाँ पे सबसे कम वर्षा होती है। विश्व का सर्वोच्च पर्वत शिखर एवरेस्ट नेपाल में किस नाम से प्रसिद्ध है? तो नेपाल में जो एवरेस्ट को जो है सागर माथा के नाम से जानते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। नेपाल में एवरेस्ट को सागर माथा के नाम से जानते हैं। तो ऑप्शन नंबर जो है सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। एवरेस्ट की ऊंचाई के बारे में देखा जाए दोस्तों तो इसका ऊंचाई जो है 8848 मीटर है। 8848 मीटर ये माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई है, जो कहाँ है? नेपाल में है। भारतीय संविधान की सबसे बड़ी विशेषता क्या है? तो भारतीय संविधान की देखा जाए तो सबसे बड़ी विशेषता यह है कि भारत का सबसे बड़ा संविधान है, यानी कि सबसे बड़ी संविधान। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। संविधान के किस अनुच्छेद में यह वर्णित है कि प्रत्येक व्यक्ति धार्मिक विश्वास और उनके अनुरूप आचरण करने के लिए तथा अपने विचारों को दूसरे के समक्ष स्वतंत्र रखने में स्वतंत्र है? तो धार्मिक से संबंधित कौन सा अनुच्छेद हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद 25। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 25 में यह वर्णित किया गया है कि प्रत्येक व्यक्ति धार्मिक विश्वास और उनके अनुरूप आचरण करने के लिए अपने विचारों को दूसरे के समक्ष रखने में स्वतंत्र है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब वीडियो के अंत में दोस्तों आप अपना स्कोर बताना ना भूलिएगा कि आपका स्कोर इसमें कितना रहा। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में गो हत्या पर प्रतिबंध लगाया गया था? तो गो हत्या पर प्रतिबंध जो है यह अनुच्छेद 48 के तहत लगाया था। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। किसको कायम करके शांति को सर्वोत्तम रूप से रूप में पाया जा सकता है? तो किसको कायम करके शांति को सर्वोत्तम रूप में पाया जाता है? तो आपका इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। ऑप्शन नंबर चार यानी कि उपयुक्त एक से अधिक हो जाएगा। एक से अधिक कहने का मतलब स्वतंत्रता, समानता और न्याय को, स्वतंत्रता, समानता और न्याय के जो है सर्वोत्तम रूप जो है कायम करके जो है हम लोग शांति का सर्वोत्तम रूप माना जाता है। तो ऑप्शन नंबर एक B C, A B C यानी कि तीनों हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर चार एक से अधिक हो जाएगा दोस्तों। 1943 में भारत के किस राज्य में भयानक अकाल पड़ा था? तो भयानक अकाल पूछा गया तो दोस्तों यह अकाल कहाँ पड़ा था? तो आपका इसका बता दो कि यह बंगाल में पड़ा था। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। उन्नीस सौ तैंतालीस में जो है भारत के बंगाल राज्य में भयानक अकाल पड़ गया था। बंगाल के प्रथम अकाल प्रथम अकाल जो है अंग्रेजी शासनकाल 1770 से बहत्तर में आया था, लेकिन उन्नीस सौ तैंतालीस में भी फिर आया था, भयंकर अकाल आया था। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है कि यदि धन मुद्रा बहुत अधिक हो और माल बहुत कम हो तो यह स्थिति क्या कहलाती है? तो जैसे ही अगर धन जो है यानी कि मुद्रा पैसा ज़्यादा हो जाए और जो है जो खरीदना है वो बहुत कम पड़ जाए, पैसा हमारे पास है उपलब्ध लेकिन सामान जो है बहुत कम है खरीदने के लिए, तो उस स्थिति को जो है मुद्रास्फीति कहते हैं। मुद्रास्फीति में क्या होता है कि मुद्रा बहुत ज़्यादा हो जाता है और जो खरीदने वाला सामान जो होता है वो बहुत कम पड़ जाता है, इसी को जो है मुद्रास्फीति कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर जो है बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। मुद्रास्फीति का तात्पर्य क्या होता है? तो अभी हमने समझाया कि मुद्रास्फीति का तात्पर्य क्या होता है कि मुद्रा आपूर्ति में, आपूर्ति में क्या होता है कि वृद्धि हो जाता है। मुद्रा की आपूर्ति में क्या होता है वृद्धि, और सामान में क्या हो जाता है कमी, जिससे हम लोग खरीदने में परेशानी होती है। मुद्रा हमारे पास है लेकिन सामान क्या है कम है, जिससे हम खरीद नहीं पा रहे हैं, तो इसीलिए क्या होता है इसी को मुद्रास्फीति कहते हैं। केंद्र और राज्य के बीच कुछ कर संसाधनों के वित्तीय वितरण का निपटारा निम्नलिखित में से किसके द्वारा किया जाता है? तो यह जो निपटारा किया जाता है वित्त आयोग के द्वारा। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अनुच्छेद, अनुच्छेद 280 में जो है वित्त आयोग का गठन किया गया है, तो ये याद रखिएगा, अनुच्छेद 280 में वित्त आयोग का गठन किया गया है। राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना की अवधि में किया गया था? तो दोस्तों आपको बता दूं कि नाबार्ड की स्थापना जो है उन्नीस सौ बिरासी में किया गया था। कब? उन्नीस सौ बिरासी में। तो आपका इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर पाँच, यानी कि इनमें से कोई नहीं हो जाएगा। नाबार्ड की स्थापना देखा जाए तो छठी पंचवर्षीय योजना के दौरान किया गया था उन्नीस सौ बिरासी में। ऑप्शन नंबर पाँच इसका राइट आंसर हो जाएगा। भोपाल गैस त्रासदी किस वर्ष हुआ था? तो भोपाल गैस त्रासदी में से है M I S methyl isocyanide जो है यह लीक हुआ था। तो यह जो है कब हुआ था? तो आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ चौरासी में। उन्नीस सौ चौरासी में जो भोपाल गैस त्रासदी हुआ था। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। महात्मा गांधी ने लॉर्ड इरविन को लिखे गए पत्र में कितने मांगों को मांगे की थी और जिससे कुछ को गांधी इरविन समझौता के रूप में स्वीकार किया गया था? तो गांधी जी ने लॉर्ड इरविन को समझाने लॉर्ड महात्मा गांधी ने लॉर्ड इरविन के सामने जो है कुल ग्यारह सूत्री मांगों को रखा था। कितने? ग्यारह सूत्री मांगों को रखा था लॉर्ड इरविन के सामने महात्मा गांधी ने। यह कब हुआ था? तो यह उन्नीस सौ जो है इकतीस में हुआ था। कब हुआ था? तो उन्नीस सौ इकतीस में जो गांधी इरविन समझौता किया गया था। तो इनमें से क्या हो जाएगा आंसर? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, उपयुक्त में से कोई नहीं है। भारत ने अपने पहले परमाणु बम का परीक्षण कब किया था? कब किया था? तो दोस्तों आपको बता दूं कि भारत जो है सबसे पहले परमाणु बम का परीक्षण जो है सत्रह सॉरी उन्नीस सौ चौहत्तर में किया था। ऑप्शन नंबर जो है ये इसका राइट आंसर होगा। भारत ने जो अपने पहले परमाणु बम का परीक्षण उन्नीस सौ चौहत्तर में किया था, कब? तो अठारह मई, अठारह मई उन्नीस सौ चौहत्तर को, अठारह मई उन्नीस सौ चौहत्तर को जो है किया था। यह बारह किलोटन क्षमता का पहला परमाणु परीक्षण किया गया था, जिसका जो है यानी कि कोड किया था तो स्माइलिंग बुद्धा था, यानी सफल होने पर क्या बोलना है, स्माइलिंग बुद्धा, बुद्धा हंस रहे हैं, तो ये इसका कोड था। अगला प्रश्न देखते हैं कि दुनिया का सबसे व्यस्त समुद्री मार्ग कौन सा है? तो दुनिया का सबसे व्यस्त समुद्री मार्ग देखा जाए तो यह आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उत्तरी अटलांटिक समुद्र मार्ग। उत्तरी अटलांटिक समुद्र मार्ग जो है ये दुनिया का सबसे जो है व्यस्त समुद्री मार्ग है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। यहाँ पे जो है सबसे अधिक मात्रा में व्यापार होती है। गाछ रुसल अच्छी निम्न में से किसकी रचना है? तो गाछ रुसल अच्छी जो है ये किसकी रचना है? तो यह आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर बी, यानी कि श्री कमल कांत झा की रचना है। श्री कमल कांत झा की रचना गाछ रुसल अच्छी है। स्वर्गीय रामविलास पासवान किस वर्ष बिहार विधानसभा के सदस्य निर्वाचित हुए थे? तो यह निर्वाचित हुए थे उन्नीस सौ उनहत्तर में। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। स्वर्गीय रामविलास पासवान जो है यह उन्नीस सौ उनहत्तर में जो है विधान, बिहार विधानसभा का सदस्य निर्वाचित हुए थे। ऑप्शन नंबर जो है सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया फ्रेंड्स कि बिहार के प्रथम कछुआ पुनर्वास केंद्र कहाँ बनाया गया? तो आपको बता दूं कि कछुआ पुनर्वास केंद्र जो है यह, यह भागलपुर में बनाया गया है। ऑप्शन नंबर इसका राइट आंसर होगा। भागलपुर में एक और किया है तो डॉल्फिन केंद्र भी बनाया गया है और कछुआ पुनर्वास भी भागलपुर में ही बनाया गया था। दोनों दोस्तों याद रखिएगा, कछुआ और जो है डॉल्फिन। मेरी कहानी संपूर्ण की आत्मकथा का नाम, मेरी कहानी संपूर्ण की आत्मकथा का नाम क्या है या किसकी आत्मकथा है? तो आपको बता दो कि मेरी कहानी संपूर्ण जो है यह जवाहरलाल नेहरू की आत्मकथा का नाम है। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर देगा। जवाहरलाल नेहरू की अन्य पुस्तकें भी जैसे कि ऑटोबायोग्राफी जो है, डिस्कवरी ऑफ इंडिया है, ये जो है जवाहरलाल नेहरू की पुस्तकें हैं। और सुभाष चंद्र बोस की जो पुस्तकें के बारे में देखा जाए तो द इंडियन स्ट्रगल है सुभाष चंद्र बोस की पुस्तकें हैं। और महात्मा गांधी की पुस्तक कौन सा हो जाएगा? तो यह हो जाएगा एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ, ये महात्मा गांधी की पुस्तक है, तो ये याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स कि भारत के एक प्रसिद्ध संगीतकार एस बालचंद्रन को निम्नलिखित में से कौन सा वाद्य यंत्र बजाने के लिए जाना जाता है? तो भारत के प्रसिद्ध संगीतकार एस बालचंद्रन जो थे ये बीना वादक थे। ऑप्शन नंबर इसका राइट आंसर होगा। कौन से थे? तो बीना वादक, ये इसका राइट आंसर होगा। तबला वादक जो हो जाएंगे उस्ताद अल्लाह रखा हो जाएंगे, उस्ताद अल्लाह रखा जो है तबला वादक थे, तो याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं कि कौन से जंतु वर्ग में तीन कक्षीय हृदय होता है? तो तीन कक्षीय हृदय देखा जाए तो यह उभयचर के में होता है तीन कक्षीय हृदय। ऑप्शन नंबर इसका राइट आंसर जाएगा। जैसे कि तीन कक्षीय हृदय होते हैं किसमें? तो मगरमच्छ में हृदय के चार कुछ होते हैं, लेकिन रेंगने वाले जीव जो होते हैं उसमें तीन कक्षीय हृदय होते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों कि एल्काइंस असंतृप्त हाइड्रोकार्बन जिसमें दो कार्बन परमाणुओं के बीच एक तीसरा आबंध होता है का सामान्य सूत्र क्या होता है? तो आपको बता दूं कि इसका आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर पाँच, इनमें से कोई नहीं होगा। इसका जो सामान्य सूत्र होता है C N H two N minus two होता है, C N H two N minus two. तो ऑप्शन नंबर जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा।
ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को शुष्क बर्फ क्यों कहा जाता है? तो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को शुष्क बर्फ कहने का कारण क्या होता है? तो आपका इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। जब दाब को एक एटमॉस्फेयर कम किया जाता है तो क्या होता है कि सीधे गैस से क्या होता है, ठोस में परिवर्तित हो जाता है। जब हम दाब को एक एटमॉस्फेयर कम करते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड क्या होता है, गैस से जो सीधे ठोस में परिवर्तित हो जाता है, जिसे हम लोग जो है ठोस कार्बन डाइऑक्साइड कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से किस सिद्धांत के अनुसार कोई रॉकेट अंतरिक्ष में कार्य करता है? तो रॉकेट जो है यह संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा, संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर। पारिस्थितिकी परिसंक्रमक पारिस्थितिकी संक्रमण अवधारणा का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? तो पारिस्थितिकी संक्रमक अवधारणा का प्रयोग सबसे पहले देखा जाए तो करने वाले व्यक्ति का नाम क्या है? तो बेनेट ने किए थे। ऑप्शन नंबर जो है बीस का राइट आंसर होगा। पारिस्थितिकी निकेतन शब्द जो है किसने दिया था? तो जोसेफ ग्रीनले ने दिया था। और पारिस्थितिकी पिरामिड शब्द जो है चार्ल्स एल्टन चार्ल्स एल्टन ने दिया था। अगर पूछा जाएगा कि पारिस्थितिकी के बारे में सर्वप्रथम एर्नेस्ट हेकले ने बताया था और पारिस्थितिकी तंत्र शब्द किसने दिया था, तो टेंसले ने दिया था। ये फैक्ट्स याद रखिएगा दोस्तों। निम्न में से निम्न में कौन सा संवहनीय संयोजी ऊतक है? तो संवहनीय संयोजी ऊतक कौन सा हो जाएगा? तो उपयुक्त में से एक से अधिक हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर होगा। रुधिर प्लाज्मा, लाल रुधिर कणिका और श्वेत रुधिर कणिका जो सभी संयोजी ऊतक है, यानी कि ये तीनों आपका सही है, तो यानी कि एक से अधिक हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। क्षार के संबंध में निम्न से कौन सा सही नहीं है बताना है दोस्तों। तो क्षार जो होता है इनमें से कौन सा सही नहीं होता है? तो इसका हो जाएगा सी। यह नीले लिटमस को लाल करता है, यह गलत है। नीले लिटमस को लाल जो है यह कौन करता है? तो अम्ल करता है। तो ये क्षार नहीं करता है। क्षार जो क्या करता है कि लाल लिटमस पत्र को नीला करता है, ना कि नीले लिटमस पत्र को लाल। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हमारा अगला प्रश्न यह है कि लार ग्रंथि में कौन सा एंजाइम स्रावित होता है? तो लार ग्रंथि से जो होता है यह कौन सा एंजाइम स्रावित होता है? तो आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पाँच, इनमें से कोई नहीं हो जाएगा, क्योंकि लार ग्रंथिया में जो है एमाइलेज एंजाइम स्रावित होता है। कौन सा? एमाइलेज। एमाइलेज जो होता है एंजाइम लार ग्रंथि से स्रावित होता है, ये याद रखिएगा। मनुष्य में तीन जोड़ी लार ग्रंथियां पाई जाती है, याद रखिएगा दोस्तों कि कितने जोड़ी? तीन जोड़ी। अगला प्रश्न देखते हैं कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो पहला कथन दिया है, इसमें सत्य बता रहा है। तो प्रकाश पौधे और जीवों दोनों की जनन प्रक्रिया को प्रभावित करते हैं। प्रकाश जो है पौधे और जीवों दोनों की जनन क्रिया को प्रभावित करते हैं, यह जो क्या होगा बिल्कुल सही है। जलीय तंत्र में प्रकाश की उपस्थिति से उत्पादक और उपभोक्ता की उपस्थिति निर्धारित होती है, तो यह भी आपका सही है, यानी कि एक और दो दोनों सही है। तो ऑप्शन नंबर जो है चार हो जाएगा, एक से अधिक हो जाएगा, यानी कि एक और दो दोनों इसका राइट आंसर हो जाएगा।
निम्न में से कौन सा रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण नहीं है दोस्तों? तो रासायनिक परिवर्तन वैसा परिवर्तन होता है कि जिसको दोबारा जो है उसको पुनः वापस पुनः अवस्था में उसको नहीं लाया जा सकता है, जिसको जब पुनः जो है अवस्था में लाया जा सकता है उसे भौतिक परिवर्तन कहते हैं। तो जैसे देखा जाए तो दूध का दही बनना ये जो है रासायनिक परिवर्तन है, क्योंकि जब दूध से दही बना देंगे तो फिर हम दोबारा उसके दूध नहीं बना सकते, उसी प्रकार से जो है यह रासायनिक परिवर्तन हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पे जल का जलवाष्प में परिवर्तन, तो जल को जो है जलवाष्प में परिवर्तन करके हम फिर क्या कर सकते हैं, उसको पानी में फिर बदल सकते हैं, तो इसलिए यह भौतिक परिवर्तन हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, यह रासायनिक परिवर्तन नहीं है। शक्ति की अंतर्राष्ट्रीय एसआई मात्रा क्या है? तो शक्ति की अंतर्राष्ट्रीय एसआई मात्रा देखा जाए तो यह वाट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है ए इसका राइट आंसर होगा, वाट इसका राइट आंसर होगा। ऊर्जा का मात्रक जो होता है जूल होता है, विद्युत ऊर्जा का किलोवाट घंटा होता है, उष्मा का जूल होता है, ठोस कोण का स्टेरेडियन होता है, तो ये याद रखिएगा। वायुमंडलीय दाब की इकाई क्या होती है? तो वायुमंडलीय दाब की इकाई के बारे में देखा जाए दोस्तों तो यह आपका राइट आंसर होगा उपयुक्त एक से अधिक हो जाए, क्योंकि वायुमंडलीय दाब की इकाई जो होता है पास्कल द्वारा भी सूचित करते हैं, न्यूटन पास्कल द्वारा भी सूचित करते हैं, न्यूटन मीटर स्क्वायर के द्वारा भी सूचित करते हैं, और ये बार के द्वारा भी वायुमंडलीय दाब को बार में भी नापते हैं। तो आपका इसका राइट आंसर होगा पास्कल, न्यूटन मीटर स्क्वायर और बार, ये तीनों इसका राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं कि जब प्रकाश एक सघन माध्यम से जो है विरल माध्यम प्रवेश करता है तो इसकी गति पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो जैसे ही प्रकाश जो एक सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करता है तो इसकी गति क्या होती है? तो बढ़ जाती है। क्या होती है? तो बढ़ जाती है। तो आपका इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं दिया गया है। निम्नलिखित में से कौन यह बताता है कि तत्वों के उनके गुण परमाणु संख्या के आवधिक आवधिक कार्य है? तो निम्नलिखित में से कौन से यह बताता है कि तत्वों के उनके गुण जो है परमाणु संख्या के आवधिक कार्य होते हैं? तो आपका इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा, यानी कि जो है आधुनिक आवधिक नियम, आधुनिक आवधिक नियम में यह बताता है। अगला प्रश्न है कि गति करते हुए एक कार विपरीत दिशा से आती हवा का सामना करती है, तो कार पर हवा द्वारा किया गया कार्य क्या होगा? तो क्योंकि कार जो है हवा जो उसको क्या करे रोक रही है, यानी कि ऋणात्मक परिवर्तन हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जब गति कर रही कार जो है उधर से तेज से आंधी आ रही है, हवा आ रही है, तो सामना कर रहा है, तो क्या कर रहा है कि हवा जो गाड़ी को विरोध कर रहा है यानी कि ऋणात्मक कर रहा है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि नॉस्टॉक किसका एक प्रकार है? तो नॉस्टॉक जो है यह आपका प्रकार किसका है? तो नील हरित शैवाल का। ऑप्शन नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्न में से किसका सही सुमेलित नहीं है? तो सही सुमेलित नहीं है तो तीक्ष्ण भक्षी गौण उपभोक्ता, ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर होगा। तीक्ष्ण भक्षी गौण उपभोक्ता जो सुमेलित नहीं है। जीवों तथा वातावरण के पारस्परिक संबंध का अध्ययन जो है इकोलॉजी कहलाता है, ये याद रखिएगा। जबकि सजीव उत्पादक होते हैं, मृतोपजीवी विबंधक होते हैं, जबकि बी यह गलत है, ये सुमेलित नहीं है।
सिग सिग्मोइड कोलन किसका भाग होता है? तो दोस्तों सिग्मोइड कोलन जो होता है यह जो होता है बड़ी आंत का भाग होता है। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर, बड़ी आंत का भाग होता है। तरल पदार्थ के क्वथनांक पर क्या होते हैं? तो तरल पदार्थ के क्वथनांक पर क्या होते हैं? तो आपको बता दूं कि यह इसका राइट आंसर हो जाएगा तापमान इसमें नियत रहता है। तरल पदार्थ के क्वथनांक पर जो होता है तापमान नियत रहता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। स्टोकी नालिका, स्टोकी नालिका मानव शरीर के किस भाग में स्थित होती है? तो यह जो है आपका मानव शरीर के जो है इनमें से कोई नहीं हो जाएगा और उपयुक्त में से कोई नहीं, क्योंकि स्टोकिस नालिका जो है ये मानव शरीर के जो है कान में होता है और गला में होता है, तो ये याद रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर जो है पाँच इसका राइट आंसर हो जाएगा। सूर्यास्त के बाद भी पृथ्वी की सतह के निकट वायु किस कारण ऊष्मा प्राप्त करती है? तो सूर्यास्त के बाद जो है पृथ्वी के सतह के निकट वायु के कारण वायु जो है किस कारण ऊष्मा प्राप्त करती है? तो यह स्थलीय विकिरण के द्वारा। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। स्थलीय विकिरण के द्वारा यह ऊष्मा प्राप्त करती है। पैंक्रियाज को कोशिकाएं जो इंसुलिन उत्पन्न करती है क्या कहलाती है? तो पैंक्रियाज की कोशिकाएं जो इंसुलिन उत्पन्न करती है तो यह कहाँ से करती है? तो आइटलेट ऑफ लैंगर से, आइटलेट ऑफ लैंगरहैंस से जो है यह इंसुलिन उत्पन्न करती है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इंसुलिन की खोज जो है किसने किया था? तो बेंटिंग और बेस्ट ने किया था। कब? तो 1921 में किया था, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि एविज गर्म रक्त वाले जीव होते हैं और उनका दिल कितनी कक्षों वाले होते हैं? तो एविज व गर्म रक्त वाले जीव जो होते हैं, जैसे कि हम लोग भी गर्म रक्त वाले आते हैं, पक्षी भी गर्म रक्त वाले में आते हैं, तो हम लोग किसे कितने हृदय हैं? तो चार कक्षों वाले होते हैं। मनुष्य में कितने हृदय होते हैं? तो चार कक्ष वाले, ये याद रखिएगा। नीचे दिए गए कथनों में से कौन सा कथन सही है? तो यहाँ पे बताना है कि नीचे दिए कथनों में कौन सा कथन सही है। तो वनों की कटाई से वायु में जो है CO2 की मात्रा में वृद्धि हो रही है, ये बिल्कुल सही है कि जैसे ही वन को हम काट रहे हैं तो CO2 की मात्रा जो है वृद्धि होती जा रही है, यानी कि बढ़ते जा रहा है। दो कहता है कि CO2 को उष्मा बांध लेता है और इसे वायु में नहीं निकलने देता है, तो ये भी आपका सही है। CO2 को वायुमंडल में zero point zero three percent मात्रा हो गया, तो ये भी सही है। तो इनमें से तीनों सही हो जाएगा, तो आपका इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर जो है देखा जाए तो एक से अधिक हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर चार, ऑप्शन नंबर जो है चार इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, ये याद रखिएगा। आलू में स्टार्च किसके साथ अभिक्रिया करने के बाद नीले रंग में परिवर्तित हो जाता है? तो यह जो है आलू जो है यह आयोडीन के से अभिक्रिया करके जो है नीले रंग में परिवर्तित हो जाता है। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर होगा आयोडीन से। पृथ्वी का केंद्र यानी कि जो कोर होता है यह मुख्य रूप से किससे निर्मित होता है? तो आपको बता दो कि पृथ्वी का केंद्र जो होता है यह नीफे से निर्मित होता है। क्या चीज? तो नीफे, ये याद रखिए। तो nickel N I F E, nickel और लोहा हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दिया गया है कि एक पारदर्शी एक पारदर्शी सामग्री का अपवर्तनांक क्या होता है? तो इसका अपवर्तनांक जो हो जाएगा आपका उपयुक्त में से एक से अधिक होता है, क्योंकि यह जो है इसका जो है बैंगनी रंग के लिए अधिकतम होता है और जो है लाल रंग के लिए न्यूनतम होता है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा, बी और सी एक से अधिक हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा, बी और सी दोनों हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा प्राकृतिक गैस का एक प्राथमिक घटक है? तो प्राकृतिक गैस के बारे में पूछा गया दोस्तों, तो आपका इसका राइट आंसर होगा सी, मीथेन जो है यह प्राकृतिक गैस का एक प्राथमिक घटक है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दिया गया है कि आवासीय क्षेत्रों के लिए केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड द्वारा प्रस्तावित मानक शोर कितना रखा गया है? तो आवासीय क्षेत्रों के लिए जो है यह प्रदूषण क्षेत्र जो है 45 डेसिबल रखा गया है। कितना? 45 डेसिबल। और जो औद्योगिक क्षेत्रों के लिए जो है यह कितना रखा गया है? तो 75 डेसिबल, वाणिज्यिक क्षेत्रों के लिए पैंसठ डेसिबल, आवासीय क्षेत्रों के लिए जो है 45 डेसिबल और शांत क्षेत्रों के लिए 50 डेसिबल रखा गया। तो याद रखिएगा दोस्तों, ये फैक्ट्स है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं कि बीसीजी निम्न में से किसके एक वैक्सीन है? तो बीसीजी जो होता है बीसीजी ये जो है किसके लिए जो है, तो आपका इसको बता दो कि यह बीसीजी जो है यक्षमा एवं ट्यूबरकुलोसिस के लिए वैक्सीन है। तो ऑप्शन नंबर जो है सी और बी दोनों हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर एक से अधिक हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे जो है आपका प्रैक्टिस सेट नंबर वन जो है समाप्त होता है। इसमें जो है फोर्टी वन से जो वन ट्वेंटी तक जो है जीके जी का प्रश्न दिया गया था। हमें उम्मीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। इसी तरह के वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को ज्वाइन करना ना भूलें। इसमें आपका जो स्कोर कितना रहा आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको इसमें स्कोर जो है अस्सी आ रहा है तो आपका लेवल ठीक है, आप जो है एग्जाम क्रैक करने में आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में नए प्रश्नों के साथ। जय हिंद, जय भारत।